खबर भीकन गाउं से लड़की को गाउं से लिजा कर बहला फुसला कर किया दुशकर्म भीकन गाउं पुलिस ने किया गरेफ्टार बीकन गाओ पुलिस थाने पर ग्राम मंडव खेडा के एक युवक पर 376 का मामला दर्च खरगौन से लेके बीकन गाओ में ग्राम कालदा की 20 साल के चाती भिलाला ग्राम कालदा घर से बाहर शौच के लिए गई जब घर नहीं लोटी तो माता पिता ने उसे ढूंडा नहीं मिली तो परिशनों ने भीकन गाओ पुलिस थाने पर गुमशूदगी रिपोर्ट दर्च कराई जिसे पुलिस तवारे तलाश की गई तो सूनिक मिलने पर बताया कि उसके ही दूर के रिष्टिदार राकेश पित कर अपरात पंजी बत किया गया आरूपी को नियाले में पेश कर जेल भेश दिया चाहेगा गाउं के पास में वार्म इसके खिते में राके हो हूं खेतों में और को राके हो आगी उल्टा सूल्टांके दो दिन तिन सखर कर ज़रे नहीं रखा जिसको बाद में 36 तो तो क्या पूरा वीशा है था यह जा यह था एधाना भीकशना के गाउन में कर सब्सक्राइब करना था रिपोर्ट करना था रिपोर्ट के अधार पर हम लोग ने गुमिन्सान कर्मा अर्षाट अब्लिक 20 कायम कर एसाई सोलंकी सहाब को जाच हेतु जिया गया जाच के दवरान सूचना मिलने पर आज उमर 20 साल निवासी कालधा को पिता जुवान सिंग के निवासी बाल खेडा के कवजे से ग्राम मांडाव खेडा रस्ते रोड खेट में बरामत किया जिसको थाना लाकर उसे पुस्ताच की गई इसके बियानों के अधार पर हम लोग अब्रिक बीज भारा 566, 566, 566 N, 2N, 506 IPC का अफरात पंजी बोट कर विविशना में दिया गया है खबर भारत वर्ष के लिए खरगौन जिला भीकन गाउं से विकाश रवास की रिपोर्ट प्रदेश की ताजा खबरों के लिए लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और हाँ पैल आइकन दबाना न भूल क्योंकि खबर हमारी पैसला चनतंत्र का